हेलो एवरीवन, तो फिर कैसे हो सारे स्टूडेंट्स। तो यार फाइनली फाइनली जा करके हमारा Manipal का राउंड वन का अलॉटमेंट आ चुका है। जैसे ही अलॉटमेंट आया तो बहुत सारे बच्चे परेशान भी हैं और बहुत सारे बच्चे खुश भी हैं, क्योंकि बहुत बच्चों को सीट मिल गई और बहुत सारे बच्चों को सीट नहीं मिली। और बहुत सारे बच्चे तो ऐसे हैं जिन्होंने राउंड वन में पार्टिसिपेट ही नहीं किया था। तो उन बच्चों को क्या करना है, तो पूरा का पूरा मैं आपको सब कुछ समझाने वाला हूँ विथ the dates कि आगे आपको करना क्या होगा। जिन बच्चों ने अभी तक भी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है उन बच्चों को कैसे क्या करना होगा, कब डेट्स हैं, हर एक चीज स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाऊंगा, पूरा क्या करना है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। इसलिए ध्यान से पूरी वीडियो देख लेना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। तो अब ज्यादा बात नहीं करते हैं, तो फिर चलो यार।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
देखो यार, सबसे पहले जिनको सीट्स नहीं मिली है, मैं बोलूंगा निराश नहीं होना है। अभी आपके फर्दर राउंड्स है, अभी दो राउंड और है और हो सकता है आगे भी और राउंड्स होंगे, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है, पहली चीज। अगर आपको सीट नहीं मिली है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि आपने ऑलरेडी टेन थाउजेंड रुपीज़ पे कर दिए हैं, तो आपको कुछ अलग नहीं करना होगा। लेकिन आपके लिए मैं आगे एक बात बताने वाला हूँ जिससे आपको यार अलॉटमेंट आ सकती है, आगे बात करेंगे उसकी। देखो, जिनको सीट अलॉटमेंट आ चुकी है उन्हें आगे क्या प्रोसेस करना है। देखो, आपको सबसे पहले आपकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे करनी पड़ेगी। क्या होगा, अगर आपको सीट मिल गई है तो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे करनी पड़ेगी, जिसकी जो हमारी डेट यार लगभग ट्वेंटी जून तक आप लोग पेमेंट कर सकते हो। जो आपकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है that is around one sixty five thousand, ठीक है। ये वन सिक्सटी फाइव थाउजेंड आपको तब तक पे कर देना है ट्वेंटी एट जून तक। और जो इसकी बैलेंस कोर्स फी बच जाएगी लगभग वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, वो आपको यार पांच जुलाई यानी कि फिफ्थ ऑफ जुलाई तक पे कर देना है। ये चीज रही जिनको सीट मिल गई। और देखो, अगर आपको जो सीट मिली है उससे आप पूरा सेटिस्फाइड हो चुके हो, नेक्स्ट राउंडों में नहीं जाना है तो आप ऑप्ट आउट कर सकते हो, ठीक है। आप बाहर हो जाओ Counselling से और then जाकर के आपको फिजिकल वेरिफिकेशन ये सब कुछ हो जाएगा, राइट। अब देखो, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि यार सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, ठीक है। अब जो बच्चे को सीट मिल गई वो भी सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहता है, तो देखो उसको भी कुछ नहीं करना होगा, वो ऑटोमेटिकली सेकंड राउंड में चला जाएगा। जिसको सीट मिल गई है बस वो दोनों फीस पेमेंट करके, जिनको सीट नहीं मिली है उनको भी कुछ नहीं करना, सेकंड राउंड में चले जाएंगे। और जिनको नया रजिस्ट्रेशन करना है उनकी जो डेट है थर्टी जून से लेके एक जुलाई के बीच में, वन जुलाई तक आपकी डेट है, ठीक है। इसी बीच में आपको रजिस्ट्रेशन भी करना है एंड चॉइस फिलिंग भी करना है। तो रजिस्ट्रेशन कोई ज्यादा प्रोसेस नहीं है, दो मिनट का प्रोसेस है, वो आप इजीली कर लोगे। और चॉइस फिलिंग फिर करना है। अब देखो, ये जो चॉइस फिलिंग है, जिनको अगर सीट मिल गई है तो भी आपको हो सकता है कि आपको जो मिला होगा आप उससे सेटिस्फाइड नहीं होगे, ठीक है, सेटिस्फाइड नहीं होगे। जिनको सीट नहीं मिली उनके लिए तो और परेशानी है कि भैया मुझे अभी तक नहीं मिली, फर्दर राउंड्स में क्या होगा, मेरी हालत कुछ ज़्यादा ही बेकार तो नहीं हो जाएगी, परेशान तो नहीं हो जाएंगे। और जो नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उनको तो और भी टेंशन होगी कि यार मुझे कोई ना कोई सीट अलॉटमेंट आ जाए। अब देखो, हमारे साथ जो भी बच्चे थे जो हमारे Counselling में ऑलरेडी इनरोल्ड थे, उनमें से लगभग सभी बच्चों की अलॉटमेंट आ चुकी है राउंड वन में ही, ठीक है। लगभग सभी बच्चों की अलॉटमेंट आ चुकी है राउंड वन में ही। क्यों आ चुकी? Because we know कि यार हमें कैसे बच्चों की चॉइस फिलिंग कराना है, बच्चे की रैंक पे कैसे बेस्ट चॉइस फिलिंग हो जिससे कि उसको बेस्ट अलॉटमेंट आ जाए। क्योंकि अगर आपकी चॉइस फिलिंग अच्छी नहीं हुई तो आपको हो सकता है सीट अलॉटमेंट आ भी जाए, बट यार जो आप डिजर्व करते हो, जो आपको मिलना चाहिए आपकी रैंक पे, वो नहीं मिल पा रहा है, तो आप टेंशन में हो। तो जिनको सीट नहीं मिली है या जो नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या सीट मिल भी गई, आप चाहते हो कि आपकी रैंक पे जो बेस्ट कैंपस है, उसकी जो बेस्ट ब्रांच है, वो आपको मिल जाए तो you can join our counselling support. इस Counselling सपोर्ट में हम गारंटी करते हैं कि आपकी जो रैंक है उस पर जो बेस्ट कैंपस मिल सकता है, उसकी बेस्ट ब्रांच वो मिलने वाली है। इसके फैसिलिटीज थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, क्या क्या फैसिलिटीज मिलेगी। सबसे पहला आपको मिलेगा एक पर्सनल मेंटर, जो मेंटर आपके सारे डाउट्स क्लियर करेगा, जो भी आपके डाउट्स होंगे। सेकंड चीज, एक पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप होगा, जिस व्हाट्सएप ग्रुप पे हर एक स्टेप की चीजें आपको बताई जाएगी, क्योंकि अगर आपने एक भी स्टेप मिस कर दिया then जाकर के आपको दिक्कत हो सकती है और then जाकर के आपका एडमिशन कैंसिल तक हो सकता है। एक ये चीज रहेगी। तीसरी चीज, आपको यार मिलता है कॉल सपोर्ट, जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी आपको चॉइस फिलिंग करवानी है, ये सब कुछ कॉल पे बात करके आपका होने वाला है, ठीक है। चौथी चीज, आपकी रैंक पे जो बेस्ट चॉइस फिलिंग होगी वो हमारा मेंटर जो है वो आपको कॉल करके आपकी पूरी बेस्ट चॉइस फिलिंग करवा देने वाला है। तो इतनी सारी चीज दे रहे हैं, जो भी डाउट्स होंगे सब क्लियर होगा। तो आप सोचोगे इसका प्राइस कितना है। मैंने बहुत सारे काउंसलर्स देखे हैं जिन्होंने बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी ले रखा है, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज प्राइस रखा है, बट हमारा प्राइस जो है टू फोर डबल नाइन है। ऑलरेडी पहले इसका वन ट्रिपल नाइन था, but two four double nine हो चुका है because बच्चे बहुत ज़्यादा इनरोल्ड हो रहे हैं। अब इसका price two four double nine ही अभी के लिए, but two to three days के अंदर बच्चों की डिमांड बढ़ेगी तो इसका प्राइस है टू ट्रिपल नाइन हो सकता है। तो अगर आप राउंड टू में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हो या राउंड थ्री में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हो, जिसमें भी पार्टिसिपेशन आप करना चाहते हो, अभी से ज्वाइन करके रख लो, फिर बाद में पछताओगे यार, because इसका प्राइस इंक्रीज हो सकता है। फिफ्टीन थाउजेंड के यार हम लोग देखो कितने कम प्राइस में ये सारी प्रीमियम फैसिलिटीज हम दे रहे हैं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जल्दी से जाके इनरोल कर लें, क्योंकि फिर यार दोबारा से ऐसी गलती ना हो कि यार मुझे बेकार अलॉटमेंट आ जाए या अलॉटमेंट ही नहीं आ रही है, ठीक है। तो ध्यान से जाके ज्वाइन कर लेना और कुछ भी डाउट्स वाउट्स हैं तो कमेंट सेक्शन पूछ सकते हो, ठीक है, क्योंकि प्राइस इंक्रीज भी हो सकता है। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।